आज के वीडियो में हम रेफरेंस टैब के अंदर आने वाले कैप्शन टूल्स के बारे में प्रैक्टिकली डीटेल में जानने वाले है वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सबस्काइब करके पास वाले बेल आइकन को आल पर सेट कर लेजिए ताके हम जब भी कोई नए वीडियो अप्लोड करें उसके नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास बहुत जाए तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते है तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम रेफरेंस टैप के अंदर जो कैप्शन क्या टूल हमें मिलते हैं इसके बारे में हम इस वीडियो में डिसकन करने वाले हैं और साथ ही हम पिछले कुछ टूल्स को भी यहां पर यूज कर लेंगे ताकि यह जो concept है वो बिल्कुल clear हो जाए ओके तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला यहाँ पर option है हमारा insert caption हम यहाँ पर जैसे ही click करेंगे और यहाँ पर हमारा dialogue box खुल के आ गया है अब यहाँ पर label के पास यहाँ पर figure आ रहा है यहाँ पर अगर हम इस arrow पर click करेंगे तो हम यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर तीन option है equation, figure और table याने कि हम यहाँ पर equation, table और figure तीन add कर सकते हैं तो हम पहले काम करते हैं कुछ figure यहाँ पर add कर लेते हैं figure कैसे add करते हैं यहां पर हम थोड़ा सा space ले लेंगे अपनी जो figure हम add करना चाते हैं इसके लिए उसके बाद यहां पर हम insert पर जाएंगे figure यानि के आप कुछ icon insert कर सकते हो, कुछ shapes insert कर सकते हो या फिर अगर आप चाहो तो कुछ picture भी as a figure आप add कर सकते हो तो यहां पर फिलाल हम यहां से icon select कर लेते हैं और यहां पर हम click करेंगे और यहां से कोई भी एक icon हम choose कर लेते हैं, suppose यह वाला choose कर लेते हैं यहां पर हम insert पर click करेंगे, तो यह icon हमारा यहां पर add हो गया है ठीक है, अब यहाँ पर हमने 11 pages, 11 pages ले रखे, यह हमारा पहला page है, इसके बाद हम इसके आगे जो pages है, वहाँ पर भी कुछ figures एड़ कर लेते हैं, इसके अगला जो page है, दो नमबर page, यहाँ पर हम एक काम करते हैं, एक equation एड़ कर लेते हैं, तो यहाँ पर भी हम थोरा सा space ले लेंगे, और यहाँ पर हम अपने equation को एड़ कर लेंगे, यहाँ पर हम इंसर्ट मी जाएंगे, और यहाँ पर हमें equation का option मिल जाएगा, यहाँ पर पास वाले arrow पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ से हमें बहुत सारा equation मिल जाएगा, scroll down करेंगे तो, तो suppose हम यह equation यहाँ पर एड़ अब अगला पेज पर हम कोई टेबिल एड़ कर लेते हैं यहां पर भी हम सेम तरीके से एक स्पेस ले लेंगे अपने टेबिल के लिए और यहां पर टेबिल कैसे एड़ किया जाता है इंसर्ट टेब में हम बहुत अच्छे से सीख चुके है अगर आपको डीटेल में जाना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको वो फीडियो का लिंक मिल जाएगा आप जाकर देख सकते हैं तो यहां पर हम इंसर्ट में जाएंगे और यहां से हम एक टेबिल को एड़ कर लेते है इसके वीड को हम थोरा सा छोटा कर लेते हैं सपोस हमारे पास जो फिल्ड है वो है रॉल और यहां पर सपोस नेम और यहां पर मार्क्स अब यहां पर हम कुछ डेटास ए या पर एड़ कर लेंगे तो यह हमारा टेबिल बनके डेडी है तो यह हमारा टेबिलsung है इस्में कुछ रैंडम डेटास है और इसके अगला पेस्पर हम और कुछ figures, equation और debil add कर लेते हैं, जितने ज्यादा यहाँ पर हमारे पास example होगा, उतना ही आसानी होगी हमें, यह concept को clear नी सबचने में, तो चलिए यहाँ पर हम एक figure add कर लेते हैं, इस बार suppose हम कोई shape ले लेते हैं, यहाँ से हम insert में जाएंगे, और यहाँ पर हम shapes में जाएंगे, और यहाँ से कोई भी एक shape हम ले लेते हैं, suppose यह ले लेते हैं, और इसको हम यहाँ पर draw कर लेते हैं, चलिए, यह हमारा एक figure बन गया है, ओके, तो हमने यहाँ पर कुछ figures, tables और equation add कर लिया है, ओके, इसके बाद हमें इन सब को figure में convert करना है, तो यहाँ पर हम अपने cursor को ले आएंगे, इसके नीचे यहाँ पर, और इसके बाद हम यहाँ पर insert caption पर click करेंगे, तो यहाँ पर by default हमें दिखा रहा है, figure 1, ओके, तो यहाँ पर हम ok पर click कर देते हैं, यह हो गया हमारा figure 1, उसके बाद हम अगला जो हमने object add किया है, यहाँ पर जाते है, यहाँ पर अगला जो है, वो एक equation है, और फिर से हम insert caption पर यहाँ पर जाते हैं, और यहाँ पर हम equation को select कर लेते हैं, क्योंकि यह एक equation है, और यह पर by default equation 1 दिखा रहा है और इसके बाद हम उके पर क्लिक कर देते हैं आगे बढ़ते हैं यह हमारा table है एक और इसके नीचे भी हम सेम तरीके से insert caption पर जाएंगे उसके बाद यहाँ पर हम table को select कर लेंगे तो हमारे documents में यह पहला table है यहाँ पर इसलिए table 1 दिखा रहा है उसके बाद हम उके पर क्लिक कर देंगे अब यहाँ पर हम आ गया है इसके नीचे भी हम सेम तरीके से caption एड़ कर देते हैं यहाँ पर आकर जैसे हम यहाँ पर insert caption पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह है हमारा figure तो हम figure को चूज कर लेंगे यहाँ पर दिखा रहा है figure 2 क्योंकि पहले भी हमने एक figure add किया था तो यह figure 2 है इसके बाद हम यहाँ पर ok कर देंगे ठीक है तो हमने यहाँ पर हमारा जितना भी figure equation और table है उसको यहाँ पर हमने caption दे दिया है हम थोरा सा zoom करके दिखा देते हैं यह हमारा figure 1 रहा और इसके बाद अगर हम चाहें के हमारा जो figures है tables है equations है उसका भी हम एक index create करना चाहते हैं तो हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले हमें एक blank page ले रेना होगा तो यहाँ पर हम अपने जो document है वहाँ पर एकदम top पे आ गया है यहाँ पर हम insert में जाएंगे और यहाँ पर हम blank page पर click करेंगे तो यहाँ पर हमें एक blank page मिल गया है अब यहाँ पर यह एक number page है यहाँ पर देख सकते हैं अब हम सबसे पहले अपने figures के index को create करते हैं तो यहाँ पर हम figures रिक लेते हैं ठीक है अब यहाँ पर हम enter प्रेस करके नीचे आ गया है और यहाँ पर अब हम insert table of figures यहाँ पर हम click करेंगे और यहाँ पर यह जो हमें option दिख रहा है caption label यानि कि हमें किस चीज का यहाँ पर index create करना है यहाँ पर equation दे रखा है लेकिन हम सबसे पहले figure का जो caption है जो index है वो create करना चाते है तो यहाँ से हम figure को select कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर okay पर click कर देंगे तो यह हो गया हमारा figures का जो index है वो यानि कि हमारा figure 1 दो number page पर है figure 2 पांच number page पर है और figure 3 यहाँ पर 8 number page पर है इसके बाद हमारे document में जितने भी equations है उसके लिए हम index rate कर लेते हैं सेम तरीके से हम यहाँ पर equations लिख लेते हैं इसके बाद हम enter press करेंगे और यहाँ पर हम फिर से insert table of figure यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से हम caption label को अब यहाँ पर equation कर देंगे यहाँ पर फिलहाल equation ही selected है तो इसको ऐसे ही रखते हैं और यहाँ पर हम ok पर click करते हैं तो यह यहाँ पर दिख रहा है कि equation 1 हमारा 3 number page पर है और equation 2 हमारे 9 number page पर है और इसके अगला जो हमारे document में है वो है table यहाँ पर हम table के लिए भी index create कर लेते हैं enter और इसके बाद insert table of figure और यहाँ से हम search कर लेंगे table को यहाँ पर हम ok कर देते हैं अब यह हमारा जो index है वो हमने create कर लिया है figures equation और tables का अब suppose यहाँ पर जो figure number 2 है जो की हमारा 5 number page पर है यहाँ पर हमें जाना है तो यहाँ पर अपने cursor को ले आएंगे और यहाँ पर control के साथ इसके उपर हम double click करेंगे तो हम देख सकते हैं कि हम एकदम से figure 2 वाला जो page है वहाँ पर पहुच गया है सेम तरीके से अगर हमें यहाँ पर तीन number table जो है वहाँ पर अगर जाना है तो हम यहाँ पर cursor को ले आएंगे और यहाँ पर हम control के साथ यहाँ पर double click करेंगे तो हम table 3 जो page पर है वहाँ पर direct से पहुच गया है तो यह हो गया हम अपना जो figures है equations है tables है उसके लिए भी हम index create कर सकते हैं और direct से हम उस page पर उस figure पर या फिर equation पर या फिर table पर जा सकते हैं कोचे अब अब सपोस यहाँ पर हमने कोई नया entry किया है जैसे हम एक काम कर लेते हैं यहाँ पर एक नया equation हम add कर लेते हैं यहाँ पर हम जाएंगे और थोरा सा space हम ले लेते हैं और यहाँ पर हम insert में जाएंगे और यहाँ पर हम equations में जाएंगे यहाँ से कोई भी एक equation हम उठा लेते हैं चलिए यह ले लेते हैं तो यह हमने एक निया equation add किया है, पहले हमारे पास दो equation था हमारे document में लेकिन अब यहाँ पर तीन equations है, लेकिन यहाँ पर हमारा दो ही equations दिखा रहे हैं, इसके लिए हमें यह जो fields है, इसको हमें update करना पड़ेगा, हम पहले इसको select कर लेंगे, फिर यहाँ पर update table का जो option है, वो यहाँ पर active हो गया है, यहाँ पर हम click करेंगे, उसके बाद यहाँ से हम update entire table, इस option को select करके ok पर click कर देंगे, तो अब हम देख सकते हैं, कि हमारे यहाँ पर तीन equation दिखा रहे हैं, हम जब भी कोई नया entry करेंगे, वो figure हो, equation हो, table हो, उसके बाद यहाँ पर हमें अपने table को update कर लेना होगा, तो ही हमारा जो यह पहले वाला जो page है, index का page, यहाँ पर वो record show करेंगा, ओके, इसके बाद जो option आता है, वो होता है, cross reference, cross reference हम insert tab के अंदर भी थोड़ा जान चुके हैं, तो यहाँ पर हम और भी detail में जान लेते हैं, तो हमें काम करेंगे, यहाँ पर हम थोड़ा सा space ले लेते हैं, इसके बाद यहाँ पर हम cross reference पर जाएंगे, और यहाँ पर हमें option दिख रहा है, कि हम reference type क्या होगा हमारा, तो यहाँ से हम कुछ भी एक select कर लेंगे, फिलहाल हमारे पास यहाँ पर equation है, figure है और table है, तो यहाँ से हम equation को select कर लेते हैं, और यहाँ से हमें select कर लेना होगा, कि हम किस तरीके से इसको show करना चाते हैं, page number wise show करना चाते हैं, या फिर caption text जो है, उसके अनुसार हम show करना चाते हैं, तो यहाँ से हम कुछ भी एक option select कर लेंगे, only level and number, हम इसको select कर लेते हैं, फिर यहाँ पर हमें equation तो दिखाना है यहां पर एक्वेशन 1 है एक्वेशन 2 है एक्वेशन 3 है यहां पर हम एक्वेशन 1 के लिए इसको सेटप कर रहे हैं तो यहां पर हम इंसर्ट पर क्लिक करेंगे तो अब हम यहां पर देख सकते हैं थोरा सा हम उपर आ जाते हैं यहां पर हम देख सकते हैं कि य यह पर इस लिंक पर क्लिक करने को बोला जा रहा है. अगर हम इस लिंक पर जाना चाते हैं, तो हम ऐसी वे, चलिए. कंट्रोल के साथ यहापर हम double क्लिक करेंगे, तो अब हम इस लिंक यहाँ पर देख सकते हैं, कि यह हमारा equation 1 है, हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ये लेकिन ये फ्लेक्ष क्लीर लेकिन एक प्लिक्ष थाया क्लार माणों नायग से और ये लेक्स क्रॉस घृष्च हूं किस तरीक से दिखाना चाहते है you only page number wise दिखाना चाहते है या फिर only caption wise दिखाना चाहते हैं dhu । यासे है वह zilect कर लेना होगा यह पर हम पिछले वाला जो option यह पर था only lebenl number यह पर इसको हम select कर लेते हैं और इसके बाद हमें किस sexual के लिए हमें हमने यह जो setup कर रहे हैं हम किस table के लिए यहाँ पर हमारे पास 3 table है तो suppose हम 2 number table पर जाने के लिए यह जो link है वो हम setup कर रहे हैं तो यहाँ पर हम insert पर click करेंगे यहां पर हम देख सकते कि हमारा link जो है वो यहां पर insert हो चुका है इसको हम यहां से cut कर रहे है और सेम तरीके से हम यहां पर अपने cursor को ले आएंगे और control के साथ इस पर हम double click करेंगे तो अब हम यहां पर देख सकते कि हमारे जो table 2 का जो page है वहाँ पर हम काफी आसानी से पहुँच चुके हैं तो यह होता है cross reference अब हम एक और चीज़ यहाँ पर add कर लेते हैं यहाँ पर हमारा जो figure है last वाला figure यहाँ पर हमारा 8 नमबर page पर है 8 नमबर page और उसके बाद suppose हम 8 नमबर page पर पहुँच चुके हैं यहाँ पर हम control के साथ इस पर double click करते हैं तो यह हमारा जो last figure है उसके page पर हम यहाँ पर पहुच चुके हैं जो भी figure वागए रहा था वो हमने check कर लिया है तो अब हम यहाँ से एकदम उपर एकदम top के document के top में जाना जाते हैं तो हमें scroll up करके जाना पढ़ेगा तो हम यहाँ पर एक काम कर सकते हैं यहाँ पर हमें link लगा सकते हैं जहां से कि हम एकदम अपने document के top पर पहुच जाएंगे तो यहाँ पर हम एक text क्लिक देते हैं suppose हम यहाँ पर लिग देते हैं go to top ठीक है अब यहाँ पर हम इसको select कर लेंगे और यहाँ पर हम जाएंगे insert पर और यहाँ पर हम links पर जाएंगे इस link पर जाएंगे और यहाँ से हम place in this document यहाँ पर हम आएंगे और यहाँ से हम top of the document इसको हम select कर लेंगे हाला कि यह सब हम insert वाला जो tutorial है वहाँ पर हम सीख चुके हैं, अगर आपको डीटिल में जाना है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक पिल जाएगा, वीडियो का आप जाकर देख सकते हैं, यहाँ पर हम Top of the Document को सिलेट करेंगे, उसके बाद हम OK पर क्लिक कर देंगे, अब यह हमारा जो तीन फिगर है, व यहाँ पर हम एकदम हमारा जो पहले वाला पेज है, यहाँ पर हम पहुच गया है, इस तरीके से हम यहाँ पर equation का जो लास्ट पेज है, 10 नमबर पेज, सभी equation को अगर हम चेक करना चाहें, तो यहाँ पर 3 नमबर, 8 नमबर, 10 नमबर, 10 नमबर के बाद कोई equation नहीं है, तो हम काम करेंगे, 10 नमबर पेज पर हम गोटू टॉप का एक लिंक क्रियेट करेंगे, ताके हमारा सभ एक्वेशन जब चेक करना हो जाएगा, तो हम गोटू टॉप पर क्लिक करते ही, एकदम यहाँ पर, एक नमबर पेज पर हम पहुच जाएंगे, तो यह थोड़ा सा यूसफिल रहा होगा, और आज का विडियो यही तक.